गुद मॉर्निंग स्टूदिंस आज की वीडियो में हम आर्टिकल से रिरेटिड सेकिंड प्रेक्टिस सेट को डिसकेस करेंगे इस वीडियो में मैं आपको हर सिंटेंस रोल के साथ एक्स्प्लेइन करूँगी Here is the first sentence I read blank Gita every day इस sentence में गीता जो है एक हॉली बुक का नेम है आपके sentence में जब भी हॉली बुक या किसी scriptures का नेम हो तो उससे पहले हम हमेशा आर्टिकल दा का usage करते हैं सभी हॉली बुक के नेम और scriptures के नेम से पहले पर हमें एक बात ध्यान रखनी है अगर इन बुक से नेम से पहले इनके राइटर का नेम लिखा हो तो हम इससे पहले आर्टिकल दा का यूसेज नहीं करेंगे अगर इनके राइटर का नेम इनके जस्ट पहले नहीं है तो हम आर्टिकल दा का यूसेज करेंगे अब गीता से पहले इनके राइटर का नेम नहीं लिखा हुआ है तो हम आर्टिकल दा का usage करेंगे नेक्स सेंटेंस है इस सेंटेंस में हम सेंटेंस की फॉर्मेशन पर ध्यान देंगे शिप एक नाउन है और उसके बाद प्रेपोजिशन ओफ का usage हुआ है और उसके बाद फिर से नाउन है इस तरह की सेंटेंस फॉर्मेशन जब ब्लैंक के बाद नाउन नाउन के बाद प्रेपोजिशन ओफ और उसके बाद फिर से नाउन आए तो हम ब्लैंक में दा आर्टिकल का use करेंगे जो हुमारा first noun है उससे पहले article दा का usage होगा next sentence the higher you go, blank cooler it is ये sentence की formation भी आपको ध्यान रखनी है ये comparative type of sentence है यहाँ पे दो comparative degree यूज होए है higher and cooler ऐसे sentences में हम दोनो adjective की दोनो comparative degree से पहले article दा का usage करते है higher से पहले भी article दा का usage होगा और cooler second जो डिग्री है हमारी यहाँ भी article दा का usage होगा next sentence है she is blank honest lady यहाँ पे lady एक noun है और honest एक adjective हुआ क्योंकि lady के quality बता रहा है कि वो honest है तो हमने पिछली वीडियो में भी ये rule discuss किया था कि blank के बाद adjective और adjective के साथ noun है तो हम वहाँ पे article a या an का usage करते है according to the initial sound honest का जो initial sound है वो o का है और o एक स्वर है इसलिए हम यहाँ पे article an का usage करेंगे she is an honest lady पर हम एक बात का ध्यान रखेंगे अगर यहाँ पे lady word ना होता blank के बाद adjective है पर adjective के साथ noun नहीं है तो हम यहाँ पे किसी भी article का use नहीं करेंगे no article is needed अगर यहाँ पे noun है यह lady है तो हम article an का usage करेंगे next sentence blank moon is a satellite of earth moon से पहले आप article दा का usage करोगे क्योंकि जितने भी unique things है हमारे world में जो चीज़ें एक हैं उन से पहले हम article दा का usage करते हैं इसी तरह से यहाँ पे earth से पहले दा का usage किया गया है next sentence bananas are sold by blank dozen जब कभी हम किसी भी चीज़ की बात करें किसी तिंकी बात करें और हम बता रहे हैं कि उसको किस में measure हम करते हैं मीटर में measure कर रहे हैं length है length कपड़े की length है उसको हम मीटर में measure करते हैं और sugar है उसको हम by kg वे करते हैं तो उसी तरह से क्या यहाँ पे banana की बात हो रही है banana को हम dozens में sale करते हैं इसलिए यहाँ पे by the doesn't का use होगा ध्यान रखेंगे ऐसे situation में जो हमारी quantity है जिस measurement unit का हम use कर रहे हैं उससे पहले हम article दा का usage करेंगे next sentence है लुधियाना is blank Manchester of India यह same last में हमने जो sentence किया था वही same formation है second sentence वाली Manchester एक noun है एक place का नाम है उसके बाद preposition of और इंडिया फिर से noun तो हमने पढ़ा था कि ऐसे sentence की formation में हम article दा का usage करते हैं दा मिंचेस्टर of India next sentence है mangoes are sold by blank kilo same six sentence की तरह है यहाँ पे हम बता रहे हैं कि mango को हम कैसे sale करते हैं उसको हम kilo के हिसाब से बेशते हैं तो यहाँ पे by the kilo next blank principle is on leave यहाँ पे भी हम article दा का usage करेंगे क्यों क्योंकि जिस time हम बात कर रहे हैं वहाँ पे एक ही principle के हम बात कर रहे हैं बात करने ते time अगर उस time पे वो noun एक ही हो अब principle क्या है एक time पे एक ही होता है तो यहाँ पे हम क्या है article दा का usage करेंगे next sentence है milk is sold 8 rupees blank kilo यहाँ पे हम कहना चारे हैं कि दूद जो है वो 8 रुपे पर kilo है वैसे दूद को हम लीटर के लीटर में measure करते हैं तो यहाँ पे हमने kilo में लिया है कोई बात नहीं तो यहाँ पे पर की sense बनती है 8 रुपे पर kilo चीक है तो यहाँ पे पर की sense जब इस sentence में पर की sense हो own proposition की sense हो या फिर any determiner की sense हो तो ऐसे sentence में हम पर की जगे, any की जगे, own proposition की जगे article a या an का usage करते हैं चीक है जब कभी भी sentence में पर, own या any की sense बन रही हो और आपको article यूज करना हो तो आप हमेशा article a या an का usage करते हैं अब kilo का जो sound है initial वो कै का है और कै जो है वो विंजनों में आता है इसलिए आप article a का usage यहाँ पर करेंगे next sentence है he drives at 40 miles blank hour same last sentence की तरह है same rule apply होगा यहाँ भी जो उसकी driving speed है वो 40 miles per hour है तो पर की sense में हमें article a या an का usage करना है hour का initial sound check करेंगे a का है जो है वो स्वरों में आता है इसलिए हम यहाँ पर article an का usage करेंगे तो यहाँ पर use होगा article an next sentence है my father is blank doctor doctor एक profession का नाम है जब इस sentence में profession के names वाले word हो तो उन से पहले आप article a या an का usage करेंगे अब doctor का initial sound आप check करोगे तो day का है और day जो है वो विंजनों में आता है इसलिए यहाँ पर आप doctor से पहले a article का usage करेंगे a doctor next sentence है he grew up to be blank politician अब politician होना यह भी एक profession की बात है तो यहाँ भी हमें article a या an का usage करना है politician का initial sound पै का है तो पै विंजनों में आता है यहाँ पर आप article a का usage करेंगे next sentence blank Mr. Mehta came to see you when you were away भी कोई Mr. Mehta आये थे जब तुम दूर थे भी तुमें मिलने कोई Mr. Mehta आया था जब तुम गए हुए थे अब यहाँ पे जो Mr. Mehta है वो unknown है नहीं पता की कौन हमें जब पता है कि उसका नाम Mr. Mehta है वो person हमारे लिए unknown है जब person unknown हो stranger हो हमारे लिए हम किसे stranger की बात करेंगे हैं हम यह कहना चाहरे हैं कि कोई Mr. Mehta आया था तो वहाँ पे article a या an का usage आप करते है Mr. Mehta M का initial sound है म का Mr. Mehta म का initial sound है आप article a का usage करेंगे next sentence है the box was made of wood wood जो है एक material noun है और material noun से पहले कोई भी article use नहीं होता सिर्फ एक case में जो material noun को specific बनाया जाए ठीक है कि अगर मैं कहूँ यह जो box है यह इंडिया की wood का बना हुआ है तो आप article दा का use करोगे पर यहाँ पे wood को specific नहीं बनाया गया हम simply कह रहे हैं कि जो box है वो wood का बना हुआ है इसलिए हम कोई भी article use यहाँ नहीं करेंगे Thank you